खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकन दबाएं और फर्स्ट इंडिया न्यूस को सब्सक्राइब कीजिए के रहाने और शिवम दुबे जैसे शांतार बलेबाज है और ऐसे में चेन्नई तो शीश क्रम के बलेबाजों और राजस्थान के विश्विस्तरी स्पिनर्स के बीच में रोमान चक मुकाबला होने की संभाबना है रोयल्स के लिए राहत की बात ये है कि उसने इस सत्र में चेन्नई के खिलाफ पिछला मैच जीता था और इस मैच में भी धोनी ने एक समय में चेन्नई को जीत के करीब पहुँचा दिया था जब वो मैच हुआ था लेकिन आखिर में उनकी टीम को घरेलू दर्शकू के सामने तीन रन से हार का सामना करना पड़ा था लेकिन अब प्रेशर किस के उपर होगा क्या धोने इधोनी की टीम CSK के उपर या फिर राजिस्थान रोयल्स के उपर राजस्थान रॉयल्स क्योंकि अब राजस्थान में खेल रही है आज SMS स्टेडियम में ये मैच होना है लेकिन क्या प्रेशर राजस्थान रॉयल्स के लिए भी होगा क्योंकि इसी मैदान में पिछली बार जब लखनव से मैच था तो राजस्थान रॉयल्स को जीत नहीं मिली थी और इसलिए इस बार थोड़ा प्रेशर इस पिच के लिए भी होगा तो वहीं CSK के लिए ये प्रेशर है क्योंकि जो सामने टीम है वो राजस्थान रॉयल्स है और ये मैच पहले हाड चुकी है CSK कुछ करिए कुछ करिये बस बस बड़ा पोदे हम कुछ करिये महेंदर सिंग दोनी की टीम CSK हो या फिर संजू सैंपसन की टीम हो राजस्थान रॉयल्स दोनों के बीच एक टकर नजर आने वाली है आज लेकिन उससे पहले SMS स्टेडियम के क्या हाल है किस तरह का जोश वहां लोगों में नजर आ रहा है भुबनेश टाक हमारे संबादाता इस खबर पर जुड़ गए है बुबनेश जरा तस्वीरे दिखाए किस तरह की तस्वीरे आज नजर आ रही है जी बिलकुल मेगा देखे पिंक सीटी में ये IPL का महा मुकाबला होने जा रहा है और इस समय SMS स्टेडियम के अंदर लगबग काफी दर्सक है वो पहुच चुके है अभी भी कुछ लोग यहां से एंट्री ले रहे हैं जिनको सिक्रेटी चेक के बाद में एंट्री दी जा रही है लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि राजस्तान में होने जा रही इस मेच में आपको राजस्तान के प्रसंसकों के साथ मैं चैने पूर कींग के जो प्राशंसक है दोनडो के जो प्रसंसक है वह दिखाई डे रहे हैं मैं दर्शकों से बात करना चाहूंगा सर अपना नाम बता है कहां से हैं अमीत योगी इंदोर से है आप चैन्ने सुपर किंग को यहां सपोर्ट करने के लिए आपका फैबरेट प्लेयर कौन सा है किसी के पूछने की जरूती नहीं मैंस दोनी सबके फैबरेट है मैंस दोनी का जो ख्रेज है उसको लेकर हर कोई यहां उनके लिए मतलब यह मैच्छ देखने के लिए हमारे साथ एक और दरसक जुड़ है क्या नामे आपका और कांसे आए मैं प्रीती हूं मैं गुजराट से आई हूं गुजराट से हैं आज र यहां दोनी अपका फैबरेट प्लेयर कॉंसा और किसको सपोर्ट यह भी दोनी के प्रसंद सख है मैं चाहूंगा कैमरामेन यह जो है वो और भी जो दर्सक है यहां खड़ा है जो एंट्री है उसको दिखाए मेगा और जैसा कि मैंने पहले भी बताया अभी मैं दुबारा इस बात को कहना चाहूंगा कि पिंक सीटी में यह जो हो रहा है मैच पिछला जो मैच हुआ था उसमें राजस्तान के सपोर्टर ज्यादा थे और पूरा पिंक सीटी पिंक कलर जो राजस्तान रोयल की जरसी का कलर है उसमें नायावा था लेकिन आज देखा जाए तो पिंक से ज्यादा इस बार दोनी के फैन है यानि की यलो जर्सी जो है वो दिख रहे लेकिन राजस्तान के दो सपोर्टर या भूड़ार ख़ड़ा है कि ये बड़ी राजस्थान रॉयल्स ने टॉस जीत लिया है और पहले बल्ले बाजी का फैसला किया है। पहुत होंगी लेकिन जो टीम पहले बल्ले बाजी कर रहा है उसको किस तरह से फायदा होगा ये भी बड़ी बात है आला कि भुगनेश हमार साथ जुड़े हुए है भुगनेश जरा वहाँ जो दर्शक मौजूद है जो आडियंस पहुँच रही है उनको बताईए कि टॉस ह हो चुका है राजस्थान रॉयल्स ने जीता है और पहले बल्ले बाजी करने वाली है अब किस तरह के उनके रियाक्शन जी मेगा बिल्कुल बात करते हैं एक राजस्तान रॉयल के जो फैन है उनसे बात कर लेते हैं यह अंदर टॉस हो चुका है राजस्तान टॉस जीता है और पहले बाजी जो है वो करने का फैफला लिया है तो आप इसको लेके क्या सुखते हैं कैसी कि जी सूँसते हैं कि मतरगा 180 180 V मार सकती राइसदान आजके मेश में अचा आपको लगता है कि 190 जी मेगा बिल्कुल देखैं दरसकों में रاجस्तान के जो दरसक है उनमें उच्छा इस बात को लेका है जरूर बात ही है कि वह चहते हैं कि तो वह 190 का जो है वो लक्षय चैन्ने को देगी हाला कि पिछली बार भी जब ट्रॉस राजस्तान नी जिता था लेकिन उन्होंने पहले बैटिंग जो है वो लखनव को दीती उसके क्या परहिणाम रहा है हम सभी को पताए कि राजस्तान के आज से वो मैच निकल गया था लेक प्रतापनगर जैपुट श्याप आपने राजस्तान रॉयल के जर्सी पहने है राजस्तान ने टॉस जीता है और पहले बलाबयाद जी करने का फैफला लिया है इसको लेकर आपके सब मैं यही कहना चाहूंँ है आज तो राजस्तान रॉयल की जीत होगी 100% होगी ऐसा यह अंदर मैच का टॉस हो चुका है राजस्तान रॉयल ने टॉस जीता है और पहले बल्लेबाजी कर रही है और आप लोग जो है वो चैन्नी सूपर किंग के प्रसंसक है दिखाई दे रहा है ठीक है आपका सबसे फैबरेट जो प्लेयर मैं नहीं पूछूंगा जाइसी ब इस बार ऐसा लग रहा है कि दोनी का लास्ट आई पील है और चैन्नाई ही विन होगी बिल्कुल मेगा देखें दर्सकों का भी यहीं मानना है कि जो प्रसंसक है आलकि चैन्नी सूपर किंग के उनका कहना है कि दोनी का यह आई पील लास्ट है और इसी कारण इनके मन में अब आई मस्टोनी केमरे के सामने देखे बोले एक बार इमस्टोनी यह देखें दोनी के एक ननी प्रसंसक है जो जिसके मुँपर भी एक ही नाम है चैन्नाई सूपर किंग और उसमें इनका फैवरेट जो है वो खिलाडी है दोनी जाए इसी बात है कि दोनी की जो एक के सपोर्टर यानि कि उनके जो प्रसंसक है उनके जो दर्सक है उसमें भी खास करके दोनी के वो है हमाने साथ और भी कुछ दर्सक का जुड़ा है उनसे हम जानने की कोसिस करता है कि बाया क्या नाम है आपका और कहां से है अभी शेक नाम है मेरा सीकर से आया हूँ राजस् जीत चुकी और पहले बैटिंग कर रही है और यह चाहते कि राजस्तान इस मैच को जीते और चुंकि अलग अलग अच्छा क्योंकि देखें आप जहां पर खड़े हैं वहां पुलिस कर्मी थोड़ा सा लोगों को हटाने लगे हैं शायद अब एंट्री बन्द होने वाली है कुछ ऐसा है हुआ हुआ है । जी में देखें एंट्री जो रही है मैंग की यहां से इंट्री दी जा रही है उससे अलग हटके जो आ रहे है तो पुलीस इसी वेवस्ता को बनाने के लिए इनको लाइन से लगाने का प्रयास कर रही है और जब कुछ देर पहले यहां खाली दिखाई दे रहाता यह चैत्रत ऐसा लगाता कि इस गैट से जो एंट्री है पुरी हो चुकी है लेकिन चूँ कि एंट्री गैट बहुत से है एसमेस इस्टेडियम के और कई लोग जो जैपूर के बार से है जो पहली बार मैच देखने आया है या इस्टेडियम में पहली बार आया है उन लोगों के लिए सबसे बड़ी यह दिक्कत हो रही थी कि वो अलग अलग गैट पे पहुच गये थे जहां से उनकी एंट्री नहीं होनी थी और इसी कंफिजन के चलते वे एक बार तोड़ी सी जो विवस्ताय यहां हुई थी लेकिन अभी फिलाल जो देखा जा रहे है कि पुलीस अपने माकुल बंदोबस्त में जूटी हुई है जो द सर्क हमारे साथ और जूरे वे हैं राजस्तान के यह फण लेए इनसे बात करता है , लो हो या फिर अपने प्लियर्स है पसंदिन के सिल्सला हो या फिर अपने Mos outrageous प्लेयर को से फट है नहीं और बता रहे हैं कौन है कितने मारेगा हो ज्यादा विकेट लेगा वो तमाम चीज़ें हैं लेकिन क्योंकि मैच रू होने वाला है बहुत ज्यादा वक्त बचा नहीं है ऐसे में रोमांच भी लोगों का बहुत हाई नजर आ रहा है बहुत बहुत शुक्रिया अभूपनेश पूरी जानकारी के लिए इन तास्वीरों हुआ कुछ करिये यह बस बस बड़ा मोदे हम फुच करिये हम तक दे इंडिया